शिम महापुरान की कता करती है त्रवेणी का पोधा घर में नहीं लगाया जाए कई कई लोग इतने चतुर होते हैं कि घर में त्रवेणी लगा लेती है कि गमले में आवला लगा लिया पीपल लगा लिया बड़ लगा लिया तो ये त्रिवेणी का जो पोधा होता है, ये बाहर होना चाहिए, घर के अंदर नहीं होना चाहिए, हाँ, आउले का पेड़ा पलक से लगालो, चिल जाए, पीपल का पोधा चोटा लगाओगे, थोड़ा समय तक जब तक पीपल बड़ा ना हो, तुमारे सिर पर चाया ना ही हो, तब तक तो आप घर के अंदर लगा सकते हो, पर पीपल बड़ा हो जाए और उसकी चाया आपके सिर पर आने लगे तो उस पीपल को घर में नहीं रखना, उसको बाहर लगा, आउले का पोधा चोटा हो, उसकी चाया ना पड़े, तब तक आप पूजन की लगालो, मना ही है, पर बाद में जब छाया सिरते आने लगे तो बड़ा भी आपको बाहर लगाना पड़े हो, केवल आउले का पोधा इसा होता है जो घर के अंदर आप लगा सकते है, शमी, शमी का पोधा घर में लगा सकते है, पर शमी का पोधा भी जब बड़ा हो जाए, तब उसको भी आठाना पड़ेगा है कि शंकर भागाणा को की बेलपत्रय चड़ती एषमीं पद्र की तर्वेने प्रमानुन तो उसी के अंदर उसी में आउलेगा उसी में फीपन वो श्मौ महापुरान बंड़ना नहीं करते है से सगह sechs घ्रवेनियु का पोधा गमले के अंदर होता है वहां हुझ इस स्थान पर महराज कहीं ना कहीं केलेश का भाव होता है उस गर में शांती नहीं होता है क्यों तो उसका भी व्याख्यान गरुन पुराण में कहा गया चावर्णनतिया गरुन पुराण कि जब जीव आत्मा को लेकर आया जाता है सारे सुक दुख सब भोगने के बाद में कुछ समय के लिए उसको पित्र लोक में जब लाया जाता है तब पित्र लोक में आने का जो प्रवेश द्वार है उस द्वार में जब वो जीवात्मा सारे दुख भोग कर तकलीप भोग कर वो जीवात्मा जब प्रवेश करती है तो उसको लगता है कि यहाँ पर फिर मुझे कहीं तकलीप का नुबह होगा तो वो अंदर प्रवेश नहीं करती है त्रवेणी का जो पोधा होता है उसी पोधे के नीचे वो जीवात्मा कुछ देर विश्राम कर लेती है इसलिए शिव महापुरान करती है त्रवेणी बाहर पूजी जा त्रवेणी बाहर लगा पर त्रवेणी का पोधा घर के अंदर गमले में रहेगा जीवातमाउं को जैसे दुक का भान होता है तो विश्रांती लेते हैं तो आहूत-पितर वासुक जो प्रेत-योनी में भटकने वाले भी जीव होते हैं वो त्रिवेणी के नीचे कुछ समय के लिए विश्राम लेते हैं की शुण अंधर को मिश्राण के अंदर जोड़ा को तो गब सी दुर्वा इस चीज के लिए लाध्यायक तो गढेश पुरान में संध्य का गजा कि यदि एक लोता पानई एक कलश जल उसमें चन्नन गोलकर अप्षत के पांच दाने और पीपल के दो पत्थे उसमें डालकर शमी के पेड़ के उपर उस जल को समर्पित करकर आप अपनी कामना बोलकर जिस कारे के लिए जाते हैं वो कारे मात्र तीन दिन में सफल हो जाता मात्र तीन दिन लगए गणेश्पुरा शमी पत्र का शमी का जो पोधा आपको कहा था बेल पत्री माता पारवती के नैना शुर से प्रकट हुई दुद्राप्षा का पोधा शंकर भगवान के नैना शुर से प्रकट हुआ और शमी का जो पोधा है वो उमा और महेश माता पार्वती का जो एक अउतार हुआ था उमा उतार तो माता पार्वती जो बावन अउतार माता पार्वती के हुए उसमें एक अउतार माता पार्वती का उमा उतार है तो उमा उतार जब माता पार्वती का हुआ था तो उसके साथ में शंकर भगवान को महेश्वर आउतार लेना पड़ा तो महेश्वर आउतार भगवान शंकर ने लिया तो उमा और महेश्वर का जब मिलन हुआ था उस मिलन के द्रश्टी कोण से उस मिलन की द्रश्टी से शमी का पउड़ाउत पर शंकर भगवान की जो जलाधारी है बस उस जलाधारी का मुख उत्तर का होना चाहिए घर में भी अगर शंकर भगवान का शिवलिंग रखते हैं अपन तो शंकर जी की जो जलाधारी का मुख होता है वो उत्तर का होना चाहिए उत्तर हो भगवान को जब भी भी बेल पत्र आप आप शिवलिंग पर समर्पित करते हैं तो यह डंडी का मुख आप जहां बेटकर कर रहे हो आप उधर बेठे हो इधर बेठे हो जहां तुम भगवान शंकर के सामने बेठे हो इस डंडी का मुख तुम जिस जगहां पर बेटकर बेलपत्र समर्पित कर रहे हो तुम जिस जग जब शमी पत्र भगवान संकर को समर्पित करो तो शमी पत्र की डंडी का भाग आप की ओर होना चाहिए बेल पत्र की डंडी विप्रीता भाओ और शमी पत्र की डंडी का भाओ शमी पत्र की जो डंडी होती उसका भाग अपनी ओर होना चाहिए यह बट केश्र महादेव कोई साधर्ण नहीं है हमारा अदालत में केस चल रहा हो प्रशासनी कोई परिशानी आ रही हो कोई एक्जाम निकल नहीं रहा हो कोई केस अदालत में चल रहा है नहीं निपट रहा बढ़के पेड़के नीचे शिवलिंग का निर्मान करें और शिवलिंग का निर्मान करकर उजन करकर जी का घर्त का दिया लगाकर दही चड़ाई उस दही को वाफिस साथ से चम्मज से चम्मज मे निकाले रख लो शिवजी की पूजन अर्चना करकर भगवान भोलेनात के शिवलिन का भी सर्जन करिया आओ दही जो चम्मज में निकाला है उसको एक रुमाल में लगा लीजिए चाहे स्वस्तिक बना लो चाहे छापा लगा लो दिंदी लगा लो उस रुमाल को जिस एक्जाम में बेट रहे है उसमें जेब में रखतर ले जाए आजालत जा रहे हो तो उसको अपनी जेब में रखतर लेकर जाए मारा बटकेश्वर महादेव का उजन बटकेश्वर महादेव का इस्मरन बटकेश्वर महादेव की अराधना बटकेश्वर महादेव का नाम जाग बटकेश्वर महादेव की अर्चना फल देव मिटकेश्वर सुख परदावन करती है आगके जवन में आनंद प्रदान करदे आगके जवन को आनंद देती है झाल